धाकड़ गर्ल स्वरा भास्कर ने कर ली फहद अहमद से शादी तो तिलमिला गए ट्विटर के निठल्ले लोग। बेशर्मी की सारी हदें पार कर रहे लोग मुस्लिम से शादी करने पर सुनना पड़ रहा है ये सब। कौन है स्वरा के पति? क्या है इनका अखिलेश यादव से रिश्ता? क्यों बौखलाए हुए हैं ट्विटर के निठल्ले? स्वरा का पुराना ट्वीट सोशल मीडिया पर वायरल, अपने पति फहाद अहमद को कहा था भाई। ट्विटर एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ लोग अपने तर्क वितर्क रखते हैं, यूजर्स अपने विचार रखते हैं। यहाँ आप किसी से सहमति जता सकते हैं तो किसी से असहमति भी। मगर अब ये प्लेटफॉर्म ट्रोलिंग के लिए ज्यादा मशहूर हो गया है। विचार विमर्श कम और लोगों को गरियाने का काम ज्यादा होता है। बकबक भी ऐसी जिसे सुनकर कानों से खून निकल आए। वैसे तो ट्विटर के ज्ञानी बखूबी जानते हैं कि सबकी अपनी एक निष्ठा है, मगर ये निठल्ले ज्ञान देने के चक्कर में भूल जाते हैं और किसी पर भी कीचड़ उछालना शुरू कर देते हैं। जी हाँ, बेहूदी बातें करने वालों को निठल्ला कहना ज्यादा सही है। जैसे इन यूजर्स ने बॉलीवुड एक्ट्रेस स्वरा भास्कर से शादी की खबरें पढ़ी तो एक बार फिर से ये थोथे चने की तरह बचने को तैयार हो गए। स्वरा भास्कर को ट्रोल करने लगे। इन्होंने एक्ट्रेस के पति फहाद अहमद पर सवाल खड़े किए। ट्रोलर्स ने स्वरा को धर्म के आड़े ट्रोल किया। यही नहीं, स्वरा भास्कर पर कुछ लोगों ने ऐसे ऐसे कमेंट किए जिसको हम आपके सामने पेश नहीं कर सकते। गंदी मानसिकता के लोग स्वरा भास्कर के धर्म और उनके पति के धर्म को लेकर खूब कमेंटबाजी करने लगे। इस रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं स्वरा भास्कर के पति क्या करते हैं और कौन है, इनका अखिलेश यादव से क्या रिश्ता है। बता दें कि स्वरा भास्कर ने अचानक शुक्रवार यानी 16 फरवरी को अपनी शादी की खबर देकर सबको हैरान कर दिया। स्वरा ने समाजवादी पार्टी के युवा लीडर Fahad Zirar Ahmed के साथ गुपचुप कोर्ट मैरिज कर ली, जिसके बाद सोशल मीडिया पर अपने पति को टैग करते हुए फैंस से भी ये खबर शेयर की। Veere Di wedding actress Swara Bhasker की वेडिंग फोटोज सोशल मीडिया पर देखते ही देखते वायरल होने लगी और इसी के साथ एक पुराना ट्वीट भी लोगों के निशाने पर आ गया। इस ट्वीट में स्वरा भास्कर ने फहद को भाई कहकर उन्हें बर्थडे विश किया था। स्वरा भास्कर की अचानक शादी की खबर सुनकर हर कोई अवाक है। जहां लोग इस शादी को लेकर हैरानी जता रहे हैं, वहीं उनका पंद्रह दिन पहले का यानी दो फरवरी का एक ट्वीट खूब सुर्खियों में छाया है। इस ट्वीट में स्वरा ने फहद के लिए भाई कहकर उन्हें पुकारा था। इस वायरल ट्वीट में स्वरा फहद अहमद के साथ नजर आ रही हैं और उन्हें कैप्शन में कुछ इस तरह से लिखा है, जन्मदिन मुबारक हो फहद मियां, भाई का कॉन्फिडेंस बरकरार रहे, खुश रहो और आबाद रहो, उम्र हो रही अब शादी कर लो, आपका बर्थडे और ये साल शानदार हो दोस्त। इस पर फहद ने भी जवाब दिया था और लिखा था, शुक्रिया जर्रा नवाजी का दोस्त, भाई के कॉन्फिडेंस ने तो झंडे गाड़े हैं, वो तो बरकरार रहना जरूरी है। और हाँ, तुमने वादा किया था तुम मेरी शादी में आओगे तो वक्त निकालो, लड़की मैंने ढूंढ ली है। लोग इस बात को लेकर हैरान हैं और कह रहे हैं कि ये भाई बहन कहकर शादी कैसे कर सकते हैं। एक ने कहा कोई क्रैश कोर्स किया है भाई तुम दोनों ने, या फिर वैलेंटाइन का असर हो गया पंद्रह दिनों में ही। कुछ ने पूछा अरे तुम दोनों भाई बहन थे ना। एक अन्य ने कहा चलो तुम दोनों एक दूसरे की शादी की बातें पूछ रहे थे, खुद ही एक दूसरे से शादी कर ली। वैसे जब शादी ही करनी थी तो भाई क्यों बनाई। एक ने कहा पहले भाई था अब जान हो गया। बता दें कि स्वरा के पति समाजवादी पार्टी के नेता हैं और मुंबई में सपा के प्रदेश अध्यक्ष अबू हासिम आजमी के बेहद करीबी हैं। इस वजह से इनको अखिलेश यादव का करीबी भी कहा जाता है। समय समय पर अखिलेश यादव के साथ देखे जाते हैं। फहाद अहमद छात्र नेता और सामाजिक कार्यकर्ता हैं। वो Tata Institute of Social Science Student Union के महासचिव के रूप में काम कर चुके हैं। जुलाई 2022 में फहाद ने अबू आसिम आजमी और रईस शेख की मौजूदगी में समाजवादी पार्टी की सदस्यता ली थी। वो सपा के महाराष्ट्र और मुंबई इकाई के युवजन सभा के अध्यक्ष पद पर है। फहाद अहमद का जन्म 2 फरवरी उन्नीस को यूपी के बहेरी में हुआ है। उनके पिता का नाम जिरार अहमद है। फहाद ने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन और एमफिल की डिग्री ली है। इसके बाद वो Tata Institute of Social Sciences Mumbai से सामाजिक कार्यकर्ता के तौर पर जुड़े थे। साल 2017 और 2018 में फहाद को टीआईएसएस छात्र संघ का महासचिव चुना गया। वो अभी डॉक्टरेट की पढ़ाई कर रहे हैं। साल 2017-18 में टीआईएसएस छात्र संघ के महासचिव के रूप में फहाद अहमद पहली बार चर्चा में आए। तब उन्होंने एक हज़ार से अधिक छात्रों के साथ अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़े वर्ग के लिए फ़ीस माफ़ी को वापस लेने का विरोध किया था। इसके अलावा उन्होंने मुंबई में सीएए विरोधी प्रदर्शन में हिस्सा लिया और देश के कई हिस्सों में रैलियाँ निकाली। फहाद अहमद भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया वनडे सीरीज़ के खिलाफ वानखेड़े स्टेडियम में मौन विरोध का हिस्सा बनकर भी सुर्खियों में रहे। Tata Institute of Social Sciences के दीक्षांत समारोह के दौरान फहाद अहमद ने यूनिवर्सिटी के चेयरपर्सन एस रामादुरई के हाथों एमफिल की डिग्री लेने से इनकार कर दिया था। इस कारण टाटा इंस्टीट्यूट ने छात्रों को क्लियरेंस देने से इनकार कर दिया था। Tata Institute of Social Sciences ने फहाद अहमद को पीएचडी में रजिस्ट्रेशन से बैन कर दिया। टीआईएसएस ने तब यह बयान जारी कर कहा था कि यह संस्थान का अपमान है। स्वरा भास्कर बॉलीवुड एक्ट्रेस हैं और पिछले कई सालों से अपनी एक्टिंग के दम पर इंडस्ट्री पर राज कर रही हैं। स्वरा भास्कर का जन्म 9 अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठासी में हुआ। उनके पिता इंडियन नेवी ऑफिसर रहे तो उनकी मां इरा भास्कर दिल्ली के जेएनयू में प्रोफेसर हैं। स्वरा ने साल 2009 में एक्टिंग करियर की शुरुआत माधोलाल की वॉकिंग से की थी। इसके बाद वो संजय लीला भंसाली की गुजारिश में भी सपोर्टिंग रोल में नज़र आई। उन्होंने करियर में रांझणा, प्रेम रतन धन पायो, वीरे दी वेडिंग, तनु वेड्स मनु जैसी फ़िल्मों में काम किया है।